अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. आज हम बनाएंगे पालक गोश्त। पालक गोश्त ये ठंडी के मौसम में बहुत सारे आपको पालक सब्ज़ी बहुत सारे आते हैं, तो पालक ठंडी में अक्सर मिलते हैं। तो आज हम बनाएंगे पालक गोश्त और यम्मी टेस्टी बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए इसके लिए क्या-क्या चाहिए वो देख लेते हैं, उसके बाद रेसिपी शुरू करते हैं। पालक गोश्त बनाने के लिए मैंने सबसे पहले तो मैंने पालक ली हूँ और इसे अच्छे से वॉश करके बारीक कट कर ली हूँ। हाफ़ के जी मैंने इसमें मटन ली हूँ, आप चाहे तो चिकन में भी बना सकते हैं। तो ये है मटन और हाफ़ के जी मटन, हाफ़ के जी मैंने पालक ली हूँ। कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। साथ में मैंने दो प्याज को बारीक स्लाइसेस में कटी हूँ। हाफ़ नींबू ले लेंगे। दो बारीक टमाटर हैं जिसे मैंने कट करके रखी हूँ। आप चाहे तो ग्राइंडर में इसे फाइन पेस्ट भी बना सकते हैं। दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेंगे। तीन से चार हरी मिर्च ले लेंगे। एक छोटी चम्मच मैंने जीरा ली हूँ और एक बड़ी इलायची। कुछ पाउडर मसाले में से देख सकते हैं। दो चम्मच मैंने काश्मीरी लाल मिर्च है और दो चम्मच धनिया पाउडर और साथ में हाफ़ टी स्पून मैंने ब्लैक पेपर और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। सबको मैंने एक साथ दिखाई और इसमें डाल रही हूँ मैं सरसों का तेल। दो बड़े चम्मच मैंने इसमें सरसों का तेल डाल दिया और इसे अच्छे से गर्म होने देते हैं। उसके बाद इसमें डालेंगे हम एक बड़ी इलायची और साथ में ही डाल देंगे जीरा। तो ये सफ़ेद जीरा है, अच्छे से कड़कने देते हैं। साथ में डाल देंगे प्याज। प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे इस तरह से चलाते हुए। देखिए हमारी प्याज बहुत अच्छी सी कलर आ गई है और गोल्डन हो गई है। तो इसमें हम डाल देंगे अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट जो मैंने दिखाई आपको, वो हम ऐड करने वाले हैं। तो देखिए इसकी कलर बहुत अच्छी सी सुनहरी सी कलर आ गई है। तो इसमें दो टीस्पून मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दे रही हूँ और इसे भूज लेते हैं। साथ ही मैं सूखी मसाले वो भी ऐड कर देते हैं। धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर सबको मैंने मिक्स कर दी। आप अपनी सबके हिसाब से मेज़रमेंट आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। एक के जी गोश्त हो या फिर हाफ़ के जी हो, उसके हिसाब से आप कीजिए। मैंने दो टमाटर को बारीक कट करके ली हूँ, इसे भी इसमें डाल देंगे। जैसे कि मैंने बताई आपको, टमाटर को पेस्ट भी आप बना करके ले सकते हैं। अगर आपके पास चॉपर है तो उसमें भी आप चॉप कर लीजिए। साथ में डाल देंगे नमक।
नमक डाल दी मैंने अभी और बाद में भी डाल सकते हैं अगर आपकी ज़रूरत पड़े तो, पर नमक अभी कम ही डालें क्योंकि पालक पे बहुत ही कम नमक सोखते हैं। और मसाले अच्छे से हमारी भुज गई, ये देख सकते हैं। तो हम डाल देंगे इसमें मटन। मैंने इससे पहले भी आपको बताई, आप चिकन के भी ऐसी बना सकते हैं। यह हमारी मटन है, आप चिकन के भी बनाएं तो ऐसे ही बनाएं, बहुत ही मज़े की और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मैंने सबको मिक्स कर ली। साथ में अब पालक डालेंगे। आ, पालक को डाल देती हूँ मैं। अगर आपके पास ज़्यादा पालक है तो आप एक बार डाल दें पूरी तरह से कुकर में और उसके बाद एक सीटी आने दें, उसके बाद बाकी जितना पालक बचे वो ऐड कर दीजिए। साथ ही मैंने एक छोटी कप मैंने पानी ऐड की हूँ। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि पालक में से ऑलरेडी पानी रिलीज होगी। और इसे हम कवर लगा करके एक सीटी पूरे फुल फ्लेम पे, उसके बाद हम चार से पाँच लो फ्लेम पे देंगे। देखिए मैंने फुल सीटी एक लगाई थी, चार से पाँच मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे लगाई थी, लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें बहुत सारी ये देख सकते हैं सुरवा है, तो हम इसे कम करेंगे, भूजा रखेंगे एकदम बिल्कुल। तो इस तरह से आप पका लीजिए, इसकी पानी आप कम कर दीजिए इस तरह से। अब इसमें डाल देंगे हरी मिर्च, तीखा आपके हिसाब से जितना आप काम खाना चाहते हैं, ज़्यादा खाना चाहते हैं। साथ में डालेंगे हाफ नींबू। नींबू बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा क्योंकि ये पालक गोश्त में नींबू बहुत ही मज़े की लगती है, तो आप नींबू ज़रूर से डालिएगा। देखिए हमारी गोश्त भी अच्छे से कुक हो गई है और पानी भी अच्छे से हो गई है। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। इसे डिश आउट करते हैं। और देखिए पालक गोश्त बहुत ही अच्छे से भुज गई है और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी बनी है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। पालक गोश्त आपको उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारी लेटेस्ट वीडियो आने वाली देखने के लिए बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको मिले और आप इजीली देख पाएंगे। देखिए हमारी पालक गोश्त की लुक कितनी अच्छी आ रही है और बहुत ही टेस्टी बनी थी, कलर भी बहुत ही अच्छी आई। तो आप इस तरह से बनाइए पालक गोश्त। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी बनी है और बहुत ही थिक। आप अपने हिसाब से जैसे मर्ज़ी चाहे आप रोटी, नान या फिर चावल के साथ भी इसे ले सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।